हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और फ़िलहाल मैं भी अच्छी हूँ। और मैं फिर से बात करने वाली हूँ आज सपना के बारे में। आ, आप लोगों ने देखे होंगे काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो सपना अपनी वीडियो में कुछ चीज़ें अब गलत करने लगी है, गलत कर रही है। और लोग हैं तो देखो बहुत ही बारीकी से चीज़ें देखते हैं, जो नहीं होता लोग उसको भी बना के तैयार करके खड़ा कर देते हैं। हालांकि सपना फैमिली मानती है हम सबको, फैमिली मानती है कि आप सब मेरी फैमिली हैं, आप सब हम हाँ, मेरी फैमिली। फिर एक तरफ फैमिली की बातें मानती भी नहीं है, फैमिली की बातें सपना सुनती भी नहीं है। फिर जो करना होता है वो अपनी मर्ज़ी से करती है कि आपने ऐसे क्यों बोला, वैसे क्यों बोला, वैसे क्यों बोला। खुद से कुछ चीज़ें ऐसी कर रही है सपना जो कि जो यूट्यूब फैमिली है उसको थोड़ा सा समझ सकते हैं अच्छा नहीं लग रहा सपना का। क्या कुछ है वीडियो में आगे बात करूंगी, तो जो भी मेरे चैनल पर न्यू है प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मुझे मेरी इस बीमारी का इलाज बता दीजिए यार। ऐसा नहीं मेरे को नींद आ रही है, नहीं, पूरा दिन सोई हूँ आराम से बिल्कुल। मैं इस कैमरे के सामने मेरे सा, साथ ऐसा होता है, चाहे मैं लाइव करूं, अब तक सिर्फ लाइव में होता था मेरे साथ, वीडियो में नहीं होता था, लेकिन अब वीडियो में भी होने लगा। अब चाहे मैं कितना भी इसको बार बार कट कर दूँ, बार बार मैं कितना भी वीडियो को स्टॉप कर दूँ, कोई मतलब नहीं है, क्योंकि मेरा हर थोड़ी थोड़ी देर पीछे, दो मिनट पीछे ये मेरा मुँह फटता रहता है। मेरे को जमाइयाँ जो उबासियाँ ये वो कैमरे पर ही आती हैं, कैमरा बंद कर दूँगी मेरे को कुछ नहीं होगा। ये क्या चक्कर है ज़रूर बताना, मेरे को बहुत गंदा लगता है खुद, क्या करूँ यार। चलो खैर ये तो बेफालतू की बात हुई, अब करते हैं काम की बात है। आ, जो कि आप मेरा टाइटल थंबनेल देख कर आए हो, आपको पता होगा कि द रोड पर सपना का एक ब्लॉग आया था, सॉरी यार, कि वो खाटू श्याम जा रही है। तो बोला था कि आप सब, सपना ने बोला कि आप सब लोगों ने भी बोला था खाटू श्याम जाइए, हारे का सहारा खाटू श्याम, मन को शांति मिलेगी, जो कुछ भी सपना के साथ पिछले दिनों में हुआ था, तो खाटू श्याम जाइए और थोड़ा सा शांति मिलेगी। तो ये चीज़ चलो अच्छा है कि सपना खाटू श्याम गई, उसने ऐसा सोचा, और जाना भी चाहिए मन की शांति के लिए, क्योंकि काफ़ी टाइम से बहुत ज़्यादा उथल पुथल हो रहा था। इस चीज़ पे तो मैं कुछ नहीं बोलूँगी। और लोगों ने भी खुद सपना को बोला था कि आप जाइए, तो सपना गई, लोगों की बात मानी, तो अच्छा है, चलो उस बहाने दर्शन भी हो जाएंगे। लेकिन सपना ने बोला कि मम्मी नहीं आ रही, मम्मी गांव जा रही है, क्योंकि सपना की जो मम्मी का सिलाई का काम है वो काफ़ी टाइम से बंद पड़ा था सिलाई का काम, तो जाहिर सी बात है लोग कब तक अब वेट करेंगे, तो वहाँ से मैसेज कॉल वगैरह आ रहे थे, तो इसलिए मम्मी को जाना पड़ रहा है। लेकिन उधर से जो है भाभी आएंगी, मतलब मम्मी जाएंगी और उधर से भाभी आ जाएंगी, भाभी मेरे पास रहेंगी और भाभी चली जाएंगी, फिर मम्मी मेरे पास रहेंगी। और सपना का भाई भी सपना के पास रह रहा है। और जो सपना का मामा बुआ का कौन लड़का है, मोहित क्या नाम है यार, मेरे को ध्यान नहीं है, वो भी सपना के साथ रह रहा है। इस पर भी लोगों ने कमेंट्स करना चालू कर दिए हैं कि सपना अपनी मायके वालों को पाल रही है। जैसे कि आपने आज का वीडियो में देखा कि सपना ने अपने भाई को, भाइयों को शॉपिंग भी कराया बर्थडे का, रॉकी भैया का बर्थडे था तो सपना ने शॉपिंग वॉपिंग भी कराया भैया को, और जो मामा वामा का लड़का था उसको भी शॉपिंग वॉपिंग कराया। <clears throat> क्योंकि देखो इसमें तो कोई ज़्यादा वो नहीं है कि अगर कराया भी है तो ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि सपना का भाई है, इतना मदद कर रहा है, सपना के साथ रह रहा है, बर्थडे है तो इतना तो बहन का बनता है। खैर वो चीज़ तो छोड़िए, लेकिन लोगों ने इस चीज़ को पकड़ के टारगेट करना शुरू कर दिया है कि सपना अपने मायके वालों को पाल रही है। अब पूरा सपना का जो मायके वाले हैं, जो पूरा उसका ख़ानदान है, वो सपना के घर ही सपना के दम पर दम पर पल पलेगा। हालांकि जो पिछली बार इन्होंने अपना जो मायके में, मायके वालों ने जो घर लिया था सपना के ने, जो मम्मी भैया ने घर लिया था, उस पर भी लोगों ने बोला था कि सपना के पैसों से घर लिया है। जो मम्मी और पापा लोग आए थे सपना से मिलने आए थे, जब एक बार सपना बीमार थी, पैर वैर में शायद चोट लगी थी तब की बात है कि वो लोग पैसे लेने आए थे, सपना ने उन लोगों को पैसे दिए न्यू घर के लिए, ठीक। मतलब सपना कुछ करे भी नहीं करे, लेकिन लोगों को टारगेट करना ज़रूर होता है। अभी भी यही है कि इसी वजह से शायद सपना अपने मायके ना जाकर ग्वालियर आई, क्योंकि मायके जाती तब भी लोगों का ये कहना था कि मायके वालों को पाल रही है इसलिए मायके गई है। अब वो यहाँ रह रही है अपने बच्चों की खातिर, पढ़ाई वढ़ाई की खातिर, तो भाई इतने बड़े शहर में और इतना कुछ सपना के साथ हो चुका है तो जाहिर सी बात है अकेली तो वो सेफ़ नहीं है, ठीक है। अकेली औरत कहीं भी सेफ़ नहीं है। और फ़िलहाल के सपना के साथ जो कुछ भी हुआ है, जो कुछ भी हो रहा है, तो इससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि सपना सेफ़ नहीं है, सपना की बच्चियां सेफ़ नहीं है। पिछली बार जो सपना ने स्कूल का भी जो नाम वाम बता दिया था, उस पर भी लोग काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हुए थे कि नहीं बताना चाहिए था। लोगों का कहना है कि सपना वैसे तो फैमिली फैमिली करती है कि आप मेरी फैमिली, आप मेरी फैमिली, लेकिन फैमिली मानती नहीं है। अगर कुछ चीज़ हम समझाते हैं तो उन चीज़ों को मानती नहीं है सपना। जब फैमिली की काहे नाम की फैमिली बोलती है सपना, जब फैमिली का कुछ सुनना ही नहीं होता। हालांकि लोगों ने बहुत पहले से बोला था, जब स्कूल स्कूल का नाम हो रहा था, आरू का स्कूल, तो सबने बोला था दीदी स्कूल का नाम नहीं बताना, नहीं बताना। खैर नाम तो नहीं बताया कि स्कूल नहीं दिखाना मत वो कुछ करना, लेकिन फिर भी जो अंदर से था वो सपना ने दिखाया। हालांकि दूर रहने वाले तो आइडिया नहीं लगा सकते कि कौन सी जगह है।
कौन सा स्कूल है, लेकिन जो ग्वालियर के हैं वो लोग समझ गए होंगे कि ये कौन सा स्कूल है। तो ये बात भी लोगों का जायज़ है, लोगों का गुस्सा भी जायज़ है, वो कि सपना की सेफ्टी के लिए और बच्चों की सेफ्टी के लिए। लेकिन ये चीज़ बेकार है जिस चीज़ पर आप बोल रहे हैं, हर बात फैमिली की मानने लायक भी नहीं होती कि सपना मायके वालों को पाल रही, मायके वालों को खिला रही है, हैं। सपना इतने बड़े अनजान शहर वहाँ पे अकेली है, सेफ़ नहीं है, जबकि उसका अपना घर परिवार सब कुछ छूट गया, अब यही उनका घर परिवार, मम्मी भैया, इन्हीं सब लोगों को सपना देखना है। रही सपना कि उनको पाल रही है या उनको खिलाएगी या उनको कुछ दे देगी, ठीक है, तो सपना के पास वैसे भी कुछ नहीं है, पीछे से वो अपना कुछ भी नहीं लेकर आई, कोई भी चीज़ या कुछ भी नहीं लेकर आई, आपको पता होगा, सिर्फ वो अपनी कमाई लेकर आई जो उसने आज तक कमाया था, और अभी भी उसी के पास सिर्फ यूट्यूब ही एक इनकम का ज़रिया है, बाकी और कुछ नहीं। तो सपना को अपना घर का रेंट देना है, अपना सब कुछ सपना को ही मैनेज करना है। तो अगर सपना उनको दे देगी तो अपना कैसे देखेगी, फ़िलहाल वो किस परिस्थिति से, किस मुश्किलों से निकल रही है, तो ऐसे में नहीं लगता कि सपना उनको पालेगी या खिलाएगी, ठीक है। इतना रह रहे हैं, सपना की मदद कर रहे हैं, तो थोड़ा बहुत अगर कर भी देगी बहन बेटी होने के नाते, तो इसमें कोई बुराई नहीं है, ठीक। भैया है बर्थडे, थोड़ा बहुत शॉपिंग करा दिया तो इसमें भी कोई गलत बात नहीं है, इतना भाई कर रहे हैं तो भाई देखिए उनका भी अपना काम है, वो भी लोग अपना काम छोड़कर यहाँ पर पड़े हैं, ठीक। किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि कोई भी अपना काम छोड़कर यहाँ आए, किस लिए? क्योंकि वो उनकी बहन है, बेटी है, वो अपना हज़ार काम छोड़ सकते हैं अपनी बहन बेटी के लिए। रही सपोर्ट की बात, तो आप लोगों ने देखा होगा कि एक बार सपना ने बताया था कि मैंने अपने मायके वालों तक का चैनल कभी प्रमोट नहीं किया और कभी किया भी नहीं है सपना ने। आपने देखा होगा कभी सपना अपने भाई का वीडियो कभी कम्युनिटी में भी शेयर नहीं करती, कभी भी वो अपने भाई तक का चैनल प्रमोट नहीं करती, चाहे भाई के वीडियो पर व्यूज आए चाहे ना आए, आए सपना को उस चीज़ से कोई मतलब नहीं। आज का नहीं बता रही, पहले से ही बता रही हूँ। सपना चाहे तो अपने भाई का हर वीडियो अपने चैनल पर शेयर कर सकती है और बहुत अच्छा खासा भाई का व्यूज आ जा आ सकता है। भैया भाभी मम्मी को सबसे हाथ जोड़ जोड़ के सपोर्ट मांगना पड़ता था कि आप हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो, चाहे दो हज़ार आए चार हज़ार आए, उसे सपना को कभी फ़र्क नहीं पड़ा। सपना इतना बड़ा यूट्यूबर होते हुए भी आ, भाई मम्मी किसी से सपोर्ट मांगे हो ही नहीं सकता, ठीक, लेकिन सपना ने कभी नहीं किया। हालांकि जो सपना के जो सास हैं, उनके जो मायके वाले हैं, उनका चैनल सपना ने ज़रूर प्रमोट किया है। उनका चैनल प्रमोट करके सपना ने शायद ये गलती कर दी। हालांकि जो ससुरा वो हैं जो सपना की जो सास के तरफ के मायके वाले हैं वो भी यूट्यूबर्स हैं। उन्होंने भी कुछ वीडियो सपना के ख़िलाफ़ बनाई थी जब सपना अपने मायके में थी, उसके पैर वैर में चोट लग गया था तब वो गुस्से में चले गई थी, तो तब थोड़ा सा हुआ था इनके बीच, तो उन्होंने भी सपना के बारे में कुछ गलत सलत बोला था जब सपना ने बताया था। हालांकि जब चैनल का नाम सामने नहीं आया था, अभी मेरे को भी नहीं पता था, अभी रिसेंट में जब कुछ चीज़ें निकल के आई तब मैंने बहुत ही ज़्यादा खोजबीन सर्च के साथ वो चैनल निकाला। हालांकि उस चैनल पर जो सपना के जो अंशु के जो मायके वाले हैं उनकी तरफ से चैनल है, लेकिन उनका जो चैनल है उस पर चार महीने से वीडियो नहीं आया है। ठीक है, जो सास के भतीजे हैं उनका चैनल है, चार महीने से वीडियो नहीं आया, लेकिन लोग उस कमेंट्स में जाके ना उनको भर भर के गालियाँ दे रहे हैं, भर भर के गालियाँ दे रहे हैं कि आपने ऐसा किया, वैसा किया, ये किया, ये होगा, वो होगा। लेकिन सास के भतीजे का यही कहना है कि अगर हमारी वजह से ऐसा कुछ हुआ है तो हम चाहेंगे वो इंसान कभी भी जीवन में सुखी ना रहे, लेकिन हमने ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया है। उस, उनके चैनल पर कोई वीडियो भी नहीं आता, कैसा भी ना कोई अच्छा बुरा, चार महीने से चैनल बंद है, लेकिन लोग फिर भी जाके बहुत ही ज़्यादा उल्टा सीधा वहाँ पर बोल रहे हैं, ब्लेम दे रहे हैं। तो देखिए मैं ये बोलूँगी, अभी जब उधर से कोई वीडियो नहीं आ रहा, कुछ भी नहीं आ रहा, तो ऐसे ही किसी को हम बिना जाने बिना ऐसे किसी को जज नहीं कर सकते। तो जो भी लोग इस तरह कमेंट्स करते हैं बंद करिए, ख़त्म करिए, क्योंकि सपना ने खुद ख़त्म कर दिया है, तो फिर आप लोग भी ख़त्म करिए। क्यों किसी को जाके गाली देना, कुछ देना, जब कभी होगा तो सपना खुद सामने से नाम लेगी। ठीक, अभी सपना ने बताया है कि ऐसे ऐसे कोई है, बट उसने अभी खुल कर क्लियर नाम नहीं लिया है, जबकि उसने बोला था मेरे को पता है कौन है, लेकिन नाम नहीं लिया था। लेकिन सब लोगों का जो शक है वो उधर ही जाता है सास के मायके वालों पर। खैर क्या कह सकते हैं, वीडियो काफ़ी बड़ा हो रहा है तो आज का वीडियो मैं यहीं बंद करती हूँ। आप सबका इस पर क्या कहना, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। मिलती हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।